Welcome back in Begusarai research YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SCADA system के बारे में। SCADA जो होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसे ऑपरेट कैसे किया जाता है और इसका यूज से हमें क्या एडवांटेज होती है और क्या डिसएडवांटेज होती है, सारे के सारे इस वीडियो में हम बात करें। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। SCADA जो होता है, SCADA के फर्स्ट ऑफ ऑल हम फुल फॉर्म देख लेते हैं कि SCADA का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए, एस फॉर होता है सुपरवाइजरी, सी फॉर होता है कंट्रोल, और ए फॉर एंड होता है, डी फॉर डेटा होता है और ए फॉर एक्विजिशन होता है। देखिए, जो SCADA में जैसे सुपरवाइजरिंग, कोई साइट पर अगर आप कोई साइट को चला रहे हैं तो वहाँ एक आप सुपरवाइजर को रखते हैं। सुपरवाइजर का यह काम होता है कि वो साइट पर सारे दिन में कितना काम हुआ है उस डेटा को अपने रजिस्टर में लिखते हैं और अपने बॉस को वो शाम को बताते हैं कि आज के दिन में इस साइट पर कौन-कौन से काम हुए और क्या-क्या हुआ है। सारे के सारे इन्फॉर्मेशन वो अपने बॉस के साथ शेयर करता है। सिमिलरली SCADA system भी वैसा ही है। फर्स्ट ऑफ ऑल SCADA जो है एक प्रकार की सॉफ्टवेयर है जिसे हम रिमोटली कंट्रोल करते हैं। रिमोटली कंट्रोल का मतलब ये हुआ कि SCADA system को हम बैठे-बैठे कंट्रोल करते हैं। देखिए, अब SCADA system कैसे कंट्रोल करता है सिस्टम, वो जितने भी वाल्व, टरबाइन या मोटर, ये सारे से वो कनेक्ट रहता है, जो जिसमें SCADA में सेंसर लगा हुआ होता है, जो एक कंट्रोल रूम में बैठे-बैठे उस सिस्टम को हम ऑपरेट कर सकते हैं।
जो होता है।
कैसे? जैसे कि SCADA जो सॉफ्टवेयर होता है वो जो भी डिवाइस उससे कनेक्ट होती है उसके ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किया जाता है। यानी अगर मोटर कनेक्ट है तो मोटर का जो सिंबल होता है वो ग्राफिकल आपके डिस्प्ले पर दिखाते रहेगा। यानी मोटर का वो सारा के सारा डाटा आपको रियल टाइम को देगा। रियल टाइम कहने का मतलब ये है कि अगर आज के डेट में मोटर एक घंटा चला या दो घंटा चला, वो सारा डाटा को SCADA system अपने अंदर कंट्रोल यानी अपने अंदर स्टोर करके रखता है। यानी अगर हमें इस मोटर को बंद करना है, यानी इस मोटर को हमको बंद करना है तो ना कि मोटर के पास जाके हम बंद करेंगे, वो बैठे-बैठे हम कंट्रोल रूम से इस मोटर को हम ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद इससे फर्दर जितने भी डिवाइसेस लगी रहती है वो सारा के सारा उसका टेम्परेचर काउंट करता है, या बस फ्यूज हो गया या जल गया कोई सिस्टम, तो SCADA एक ऐसा सिस्टम है वो उसका एक्चुअल वैल्यू बताता है किस रीजन से वो जला है। यानी कहा जाए तो SCADA इस टाइप से बताती है कि उसको जलने से पहले, यानी अगर कोई सिस्टम में कोई डिवाइस में 12 बजे फॉल्ट आया है, वो डिवाइस 12 बजे वो जल चुका है, तो 11 बजे का वो डाटा SCADA से हम कंसीडर करते हैं कि 11 बजे तक उसका नॉर्मल कितना उसका टेम्परेचर था या कितना लोड था, तो उसको हम देखते हैं। उसके बाद हम 12 बजे को देखते हैं। अगर देखते हैं कि 12 बजे किसी कारणवश से वो उस पर ज़्यादा लोड पड़ गया तो वो सिस्टम जला है, तो अगले बार हम ये देखेंगे जिस जितना टेम्परेचर या जितना लोड पे वो जल गया उससे हम कम रखेंगे। यानी SCADA के बारे में ये कहा जाए तो SCADA जो है सिस्टम, ये सॉफ्टवेयर आने से मनुष्य के जीवन पे काफ़ी कुछ इफेक्ट लाया है। जैसे कि हम किसी सिस्टम को पहले यूज करने के लिए या मोटर को, जनरेटर को, टरबाइन को, किसी भी चीज़ को ऑपरेट करने के लिए खुद से जाकर वहाँ चेक करना पड़ता था और उसे हम जाके डायरी में लिखा करते थे। लेकिन SCADA सॉफ्टवेयर का जब से डेवलप हुआ है तब से ये सारे काम को मनुष्य के जीवन में काफ़ी कुछ सुविधा सुविधाएं हुई है, जैसे कि वो बैठे-बैठे ऑपरेट कर सकता है। आज की इस वीडियो में हम SCADA system किए हैं और बहुत जल्द ही SCADA system के बारे में और सारी वीडियो लेकर आएंगे। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।